सादत हसन मन्टो दे अगली कहाणी है पांज दिन जम्मू तवी दे रस्ते किश्मीर चाहिए तक कुद दे अगे एक छोटा जया पहाडी पेंड बटाउत होंद है सेथ लई बड़ी वधी आता है इते दिक दे मरीजा लेक निका जया सैनेटोरियम है उन्ज ता आज तो आठ नो वरी पहला मैं बटाउत च पूरे तिन मीने बिता चुक्यां ते इस सेहत अफजा मुकाम नाल मेरी जवानी दा एक अध़ पक्या जया इश्क भी जुड़िया होया पर इस कहाणी नाल मेरी किसे भी कमजोरी दा कोई सबंध नहीं छे सत मीने हुए मैंनों बटाउत विच अपने एक मित्तर दी पत्नी दी खबर सार ली जाना प्या जो उत्वे सेनेटोरियम विच जिंदगी दी आखरी साल ले रही सी मेरे उत्वे पुझदियां एक मिरीज भूरा हो गया थे विचारी पदमा दी साज उपले उखड़े वे सन होर भी बेवसाही दी हद तक पहुंच गए मैं कहानी सकदा कि कारण की इसी पर मेरा ख्याल है कि एक एवल इत्वाक सी के चार दिना दी अंदर अंदर उस निक्के जे सैनेटोरियम विच तिन मरीज उपरो थड़ी मर गए जियों ही कोई बिस्तरा खाली हुंदा जा रोगी दी सेवा करदे करदे थक्के हुए इंसाना दी थक्की हुए चीक पोकार उठती ता सारे सैनेटोरियम उत्ते का अजीब के समदी मट मेली उदा सीठा जान्दी त्यों मरीज जो उमीद दे पतले ता गिनल चिंबडे हुंदे निराशादिया था गेहरा यांचो डुब जान्दे मेरे मित्तर दी बीवी पदमांदाता साई सुतिया जान्द है उदे पतले बुलना होते मौत दी पिलत्तन कंबन लग दी ते उदी यांडूंगी आख खांचो इक निहायती तरस पर यह प्रशन पैदा हो जान्द है एक कबराया हुए क्यूं एक डरपोक नही तीजे मुरी मौत पेच्छो में बार वो रंडेच बैठके जिन्दगी ते मौत दे बारे सोचन लगया सैनेटरियम एक मर्त बांजिया लगता है जिस विच मौरीज गंडिया वंग उस सिर्केच डुबे वे ने एक कांटा होंदा है ते जिड़ा गंडा चंगी तरह गल गया है उन्हों टो टो के देखता है ते कट के लिया जानता है किन्नी हसों ही नी उपमा सी पर पता नी क्यों बार बारे ही उपमा मेरे दिमाग चाई ते मैं इस तो अगे होर कुछ ना सूच सकया कि मौत इक बहुत ही पॉंड़ी जीज है तुसी चंगे पले जी रहे हो फिर एक बीमारी के तो आके चंबर जान दिया तो तुसी मर जान दियो कहाणी कारी दे द्रिष्टी कौन तो भी जिन्दगी दी कहाणी दा यांत कुछ चुस्त नहीं लगता वरांडे चो उठके मैं वाड अंदर जावडिया अजे मैं दस-पंदरा कदमी चलिया हूं वांगा कि पिछियों व बाई नू मैं मुड़के देख्या चिट्टे बिस्त्रे होते दो काड़िया अखा मुस्कुरा आरे यां सान। वो अखा जिवें के मैंनू पिछ्चो पता लगया एक बंगाली ओरतियां सान जो दूजे मृजा नालों बिल्कुल वक्रे टांग नाल अपनी मौत नू उडी करें से उन्हें जदो क्या सी दफना आयत उसी नंबर बाई नू ता मैंनू एसास होया सी कि ऐसी इनसान नू नहीं एक नग नू दफना के आ रहे हैं ते सच कुछ होता उस म्रीज नू कबर दे हो अले कर दिया होया मेरे दिल दिमाग दे किसे खुंजे विच वी एसास पावेदा हो गया मैं जदो होर गल्ला बातां करन लिया उस बंगाली और दे को बैठेया जिदियां शा काडियां खा एहो जी हॉलनाक बेमारी दे बावजूत तरो ताजा थे चमकीलियां सान तो उन्हें ठीक उकणे मुस्कुरा के किया मेरा नंबर चार है फिर उन्हें च जिलान दफनान तो काफी दिल्चस्पी लें दे हो मैं उन्हें जिया उत्तर देता नहीं था इदे बाद इस संखेब जी गाल बात मुक गई ते मैं अपने मित्तर दे को उल्चा ला गया दूजे दिन मैं आम वांग स्यार नो निकले हां हलकी हलकी फुआर पैरे सी ते इम पर एसाल है रहे सन चील दे लंबे-लंबे रुख नीलिया नीलियां तो उन्दनल परियां पहाडियां सडक उते लुड़क दे हुए पत्थर मदरियां पर नरोयां मैसां हर पासे खूबसूरती सी एक विश्वास्ती मुरत बणी खूबसूरती सी जिनू किसे चोरदा तो अखला नहीं सी मैं सेर तो मुणके सैनेटोरियम चे जा वड़े आते मरीजां दे उत्रे हुए चेरियां तो इमनू पता लगया के कोहर नाग चल वसी है ग्यारा नंबर यानी मेरे मित्तर दी बीवी पदमा पदमा नियां तस यहां हूँ यां खांचों जो खुलीयां रह गयां बहुत सारे कबराए हुए क्यों ते अंगेंत डुपोग नई जम्मे हुए देखे विचारी मी वर्यासी एसले सुक्का इंदन कठा करंच बड़ी दिक्कत्दा सामना करना पयार खेर उस गरीव दी लाश नू अग दे हवाले कार देता गया मेरा मित्तर उत्ती चिता कुल बैठा रहा ते मैं उदा समान बगेरा संबाडन ले सैनेटोरियम आ गया वाड दे अंदर वर्दियाई मैंनू उस बंगाली और अधियावाज सुनाई दिती बड़ा चेर लागया थो नू जी आं मी दे कारण सुक्का इंदन नी सी मिल रहा इस करके देर हुगे होर न थावांते ता इंदन दियाँ दुकाना हुं दियाने पर मैं सुने यह थे द्रों द्रों आपी लकडियाँ कटनियाँ थे जुगनियाँ पैंदियाने जी आं बैठो न कुछ चेर मैं उधे कुल स्टूल हुथे बैठ किया था उन्हें एक अजीब यह सुआल कीता लब्दयां लब्दयां जातो नुशुकी लकडिदा कोई टुकड़ा मिल जन्दा हुएगा ता तुसी बहुत खुश हो जन्दे होगी उन्हें मेरे उत्तर दी उडीक ना कीती थे अपनिया चमकीली आखानल मैंनू प्यानल देख दिया हुए आंकिया मौत दे बारे तो अड़ा की विचार है मैं कई बार सोचिया है पर कुछ समझ नहीं सक्या उस यानियां वांग मुस्कराई थे फिर बच्चेयां वर गे लेज़े इच कैन लगी मैं कुछ कुछ समझी हैं इसलिए के बहुत मौतां बेग चुकी है एनियां के तुसी शैद हजार वरे वी जोंदे रह के न बेग सको मैं बंगाल दी रहन वालियां जिते दा एक काल अज तक बड़ा मशूर है तो उन्हों का पता ही होगा लखा आदमी होते मर चुके ने बहुत सारीय कहाणियां चप चुकी हैं मैं पुची है की उन्हें उसे रौच जवाब देता है मैं सोची है कि एक आदमी दा मरना मौत है एक लख आदमीयां दा मरना तमाश है मैं सच कहनी है मौत दा उप्य है जो कदे मेरे दिल चुख़ए करदा सी बिलकुल दूर हो गया हर बजार चुदास वी अर्थियां ते जनाजे दिखाई देन ताकि मौत दा असली मतलब खतम नहीं हो जाएगा मैं के वो लेना समझ सकी है कि एहुजियां अंगिन तो मौता उत्ते रूना बेकार है बेवकूफी है प्याल प्रित में ता इनने आदमियां दा मर जाना ही सब तो वड़ी ही माकत है मैं तुरंत पुच्या की थी किसे दिवी होदे ही माकत ही माकत है एक परेशेयर वे उत्ते तुसी उपरू बंबसूट देओ लोग मर जानगे खुवांच जैर पादेओ जेड़ावी उत्त पाणे पीएगा मर जाएगा एक आल कहत जांगती बिमारियां सब वाई आतने इननल मर जाना बिलकुल एकनी है जिकनू पुरू छाता आगिरे दिल दी एक जायस इच्छा दी मौत बहुत बड़ी मौत है इनसाननू मारना कोई बड़ी गाल नहीं पर उधी फित्रतनू कतल कार देना बहुत बड़ा जुल्म है इक क्या क्यों कुछ चिर्चो परेई फिर पासा वटके क्यान रगी मेरे विचार पहला इद्धान दे नहीं सन साच पुच्छो तो मैनू सोचन समझन दा मौक काई निसी मिलिया पर इस अकल ने मैनू एक बिल्कुल नमे जहां चलिया सूटेया रता रुक के एक कदमोदा त्यान एक दमोदा त्यान मेरे वल हुया मैं अपने नोट बोग कुछी याद दाश दे तोरते हो दिया कुछ गला लिख रहे हैं सी यह तुसी की लिख रहे हो ने पुछया मैं सचो सच दसना ठीक समझ आ थे कहां मैं कहानी कहा रहा जिडिया गला मैनू दिलचस्प लगण मैं लिख लेना ओ, फिर तो मैं तोनू अपनी पूरी कहाणी सुनाऊंगी। तिन कंटे ता कमजोर वास चो मैंनू अपनी कहाणी सुनाँदी रही। उनू ही कहाणी मैं अपने शब्दांच ब्यान करता। बे लोडे वेर्वियांच जानदी जरूरत नहीं, बंगाल चे जदों काल पेया, तो लोग तड़ तड़ मरन लगे। उधू सकीन्ना उदे चाच्चे ने एक अवारा आदमी दे हाथ 500 रुपेयांच वेच देते। जो नू लहार लायाया, तो एक होटल चे ठहरा के उत रु प्रटी कपड़े दी फिकर नहीं सी, उए हो जई नौ जवान दे सुपने देख दियांदी सी, जो दा पती बने। परिथिता उदा सौधा किता जा रहाया सी, इक होटी कर्तू उतले, उनू मजबूर किता जा रहाया सी, जिदी कल्पना नाले उनू कामबा छेड़ता जा जो दो कलकत्ते तो लोहार ले अंदी गई सी, उनू पता सी के उदे नाल की सलूग होन वडाएं। उस यानी कुड़ी सी ते चंगी तरह जान दी सी के कुछ को दिनांची उनू एक सिक्का बना आगे था था तोड़े आ जाएगा। उनू इस बारे इस सब कुछ दा पता सी पर उस कैदी वांग जो रहम दी आस ना होनते भी उमेद लही रखदा है। उस असंभव कटना वापर जान दी टेक लाई बेठे सी। उस रात मूं कुछ अपनी हुश्यारी नाल थे कुछ उस नौजवान दी ना ते जर्बे कारी इस सद का होटल चो पाज जान चे सफल हो लोकोन काट देख देसान पर उदे जो बन उजो चुपन वड़ी चीज नहीं सी। कुझे ना वदकूर देसान जी में वर्मे नालो दे अंदर मुरी कर रहे हुँ। सोने चांदी दा कोई गयाना जा मुत्ती हुन दा तो शायद लोकान या नजरां तो बचालन दी पर उई कजे इच चीज दी रख्या कार रही सी। जिस सुत्ते कोई भी असानी नाल हाथ मार सकदा सी। तेन देन तेन रताओ कदे उदर कुम दी पटक देरी पो खुनारो दा बुरा हाल सी। पर उने किसे मुरे हाथ ना आड़िया। उदर दी सी क्योदा आड़िया हुए हाथो द इज़त समेद किसे हनेरी कोटरीच खेच लेया जाएगा। उदुकानाच सजियां हुए हा मठियां या देख दी पोजन पंडारांच लोग बड़े-बड़े बुर्क तोड़के खान दे सी। उदे हर पासी खान पीन दिया चीजानू बड़े बेदर दी नाल वरत्या जा सोया। पहला उनू खाना मिल जान दा सी, हुनो खाने नू मिलना चोंदी सी ते मिल नहीं साकते सी। चार दिना दे फाक्याने उनू अपनिया नजरांच एक बड़ बड़ा शहीद बना देता ह। पर उस दे जिसम्दियां सारियां नी आहला के राग देते हैं। उजो रु सब्सक्राइब के राग देते हैं। उस चेनी सब्सक्राइब नहीं सी क्यों सोच दी कि वेड़े कुल पुझ चुकी सी। उंदले नेरेच उने कड़ोंजियां उत्ते दो साप सुत्रे कड़े देखे। ते उदे कोली फला नल परे हुए दो थाल स्यो नाश्पतियां नार उने सोच या नार बकवास है। श्यो ते नाश्पतियां ठीक ने कड़े दे उपर चपनी दी था तश्त्री नल टक्या हुए एक पियाला रखिया सी। उने तश्त्री चुक के देख्या पियाला मलाई नल परे हा सी। उने प्याला चुक लिया है। इस तो पहला के उप कुड़ान जी हेठा कुछ होरवी से यखनी गोश्त दा शोरबा, ठंडी यखनी ते उन्हें सारी पतीली मुकादत दी, फिर एक दम पता ने की होया कि उधे टिड़ दे तो रंद्रोय को वाल जया उठया, उधा सिर चक्राउन लगया, उस समय उन्हों खंगन दी अवास सुनी, उठके खड़ी होई, उन्हें पजन्दी कोशिश कीती पर चक्रा के डिग पहीती भी होश होगी, जो दो उन्हों चन लगी क्यों ती मीती मी खंग दिया वास सुनाई दती, तो फिर हड्डियां दाएक टांचा कमरेच वड़ेया, स्कीना ने अपने पिंड़ च बहुत सारे अकाल दे मारे इंसान देखे सान, परे इंसान उन्हों तो बिलकुल वक्रा सी, विचार्गी होदी अखा उन्हों आज दी तरसी होई इच्छा नहीं सी, स्कीना ने टिड़ दे पुखे देखे सान, जिना दिया निगाहां चे कनंगी ते पॉंडी साल लाल साउं दीये, परे इस मर्द दिया नजरां चोनू एक चिल्मिन जी दिखाई देती, एक तुंदला पर्दा, जी दे पिछ हों दियो, डर्या सेमया हो दे वल वेखरया सी, कबराहट स्कीनान होनी चाहिदी से पर सेमया होया हो सी, उन्हें रुक रुक के कुछ चिप दे हुए, कुछ अजीब के सम्दा संकूच मैसूस कर दे हुए, स्कीनान क्या, जा तू खा रही सी मैं तेरे तो कुछ दूर सी, हाई मैं किना उखा हो कि अपने खंग रुकी रखी, कि तू अराम नल खा सके, तो मैं एक खुबसूरत नजारा बहुती देर तक देख सका, पो खड़ी प्यारी चीज है, कि मैं इस निमत तो वन जा, नहीं वन जा, नहीं कहना चाहिदा, कि मैं आप इनू कतल कीता, वो क सब्सक्राइब, कि अपने सारी हट भीति, उन्हों सुना दती, उचप चाप सुनदा रहा, जिमें उदे उत्ते कोई असर ना हो या हुए, जो दो सकेना उदा तानवाद करन लगीता हो दिया, अखां, जो हंजुआं तो बेपरवा लग दिया, सनिक दम सिलियां हो गया, त अधी रहा पर सकेना, मैं दिल दा मरीजां, मेरी पोख मर चुकी है, मैनो कोई खाना, कोई फाल चंगा नहीं लगदा, तु खाया करी मैं तेनू देखा करांगा, तदे मुस्क्राण लगया, की ही माकत है, कोई होर सुनदा था की क्या था, जानी दूजा खाया करें ते मैं देखा करां, नहीं सकेना, उन्जे मेरी दिल ही इच्छा है के तु एत्थी रहे, सकेना कुछ सोचन लगी, फिर उन्हें किया, जी नहीं मेरा मतलब है, तुसी इसकार्ची कर ले होते मैं, नहीं नहीं, गाल ले है के मैं, सकेना थी गाल सुनके उन्हों कुछ अजिया तका लग गया के वो थोड़ी देर ले बिल्कुल गुआच जया गया, तो तो बोले आता हुदी आवास थुटी जी सी, मैं दस वरे तक कॉलिज कुडियानों पड़ा उन्दा रहे है, मैं सदा उन्हों अपनी ये बच्चियां समझे तू एक होर हो जाएंगी, सकेना ले कोई हो था ही नहीं सी, वो उस परफेसर दे को रहन लगी, परफेसर एक वरा आते कुछ मीने जयोंदा रहा इस समय दोरान, बजाए दे के सकेना उदी देखपाल कर दी, उल्टाओ जो बिमार सी, सकेना नू सुक सविदा पचान लेह, कुछ एस रांच रुज्या रहा, जवें वो बहुत काली जो गई, परफेसर दी खातर तवज्जो ने सकेना नू कुछ मीने आवेची निकार देता, फिर उसकेना तो कुछ दूर दूर रहन लगया, पर उदी देखपाल कोई फरक ना पया, आखरी देंच अचानक उदी हालत खराब होगी, एक राज जदो सकेना उदे नेड़ी सुती बे सी, वो बॉंदल के उठ बैठा दे जोर जोर दी कुपकर लगा, सकेना, सकेना, उदी याँ चीका सुनके सकेना कबरा आगी, उदी याँ तसियां हुए आखांच, वो जो चिल्मन जी हुंदी सी, किते दखाई नी दे रहे सी, उन आखां विच सकेना तो सुनना चौनी है मेरी वित्या, जानना चौनी है में की है, सुन, मैं एक चूट हाँ, बहुत बड़ा चूट, मेरी सारी जंदगी अपने आप नल चूट बोलन ते फेर उनू साच बनौन च लंगी है, हाई किना दुखदाईक अस सुभावक ते अन्मनुकी काम सी, मैं सुबावक इच्छा नुमारे आ सी, पर मैंनू यह पता नहीं सी, कि इस कतल दे पिच्छे मैंनू होर बहुत सारे खूट करने पहनगी, मैं समय दा सी कि एक मसाम बंद हो कर दे नल की फरक पह जाएगा, मैंनू यह पता नहीं सी, कि फिर अपने जिसंदे सारे दर्वाजे ब करने पहनगी, इसके नहीं जो कुछ भी मैं कह रहे हैं, फलसफी बकवास है, सिद्धी गाले है कि मैं अपना क्रेक्टर उचा करदा रहा थे आप अत्यंत डूंगें दल दलांच तास दा रहा, मैं मार जाओंगा थे मेरा एक क्रेक्टर एक बेटंगा, बेरंगा चंडा मेर मिटी उत्ते उड़दा रहेगा, उस सारी है कुडियां जिना मैं कॉलिज पढ़ाया करदा सी, जो तो कदे मैंनों याद करनेंगा, यही कहनगी है कि एक देवता सी, जो इनसाना चाह गया सी, तो तुम ही मेरी नेकिया नों नहीं पुलेंगी, पर हकीकत है कि जब तो तुम इसका अर्चाही है, एक छिण भी अजया नहीं लंगिया ज़द मैं तेरी जुआनी नों चोर अखाना ना वेख्या हुए, मैं कल्पनाच कई वार तेरी आ बुलानू चुमेह, कई वार ख्यालां के अलांच मैं तेरी आ बहांच अपना से रख्य है, हर वार मैंनू इना किना रहे, काश मेरे चैनी हिम्मत हुन दी कि मैं अपने इस सुप्चे करेक्टर नों एक लंबे बांस तेलंगूर वांग बठा सकता, ते डुगडुगी वजा के लोकानों कठा कर सकता, ते कह सकता कि आओ देखो, नसीयत लओ, इस कटना तो पिछो प्रफेसर के विल जी नहीं है, जिन्दगी ते आखरी पंच दिन, मेरे लिए बहुत नहीं है, मैं तेरा तनवाद दिया, तनवाद